हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने Malai Kofta Curry बनाने जा रही हूँ। इसे बनाने के लिए देखिए कि हम किस तरह से बनाते हैं। मलाई कोफ्ते के लिए मैंने 400 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को कद्दूकस कर लिया है। आधा किलो टमाटर मोटे पीसों में कट किए हुए और ये मसाले लिए हैं, आवश्यकता के हिसाब से यूज़ करेंगे। एक आलू कद्दूकस किया हुआ, देगी लाल मिर्च, कसूरी मेथी, ये होममेड है, इसकी रेसिपी मैं पहले शेयर कर चुकी हूँ। दो चम्मच मैदा, मैदा की जगह कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने हाफ कप पनीर अलग से कद्दूकस करके रखा हुआ है। हाफ कप काजू, दो लाल मिर्च और थोड़ा सा अदरक, हरी इलायची और दो लौंग। और ये वन टेबल स्पून मैंने खरबूजे की मींग ली है, टमाटो केचप और ये एक गिलास पानी लिया है। सबसे पहले हम पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे। पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे। इसके अंदर खरबूजे की मींग डाल देंगे, खड़े मसाले डाल देंगे जो हमने मिर्च ली थी, लौंग, इलायची, काजू, इन सबको डाल देंगे। इसी में कटे हुए टमाटर भी डाल देंगे। अगर आप प्याज लहसुन डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं बिना प्याज और लहसुन के बना रही हूँ। ये सब उबलता है तब तक हम पकौड़ों की तैयारी कर लेंगे कोफ्तों की। पनीर को एक बड़े बाउल में कर लेंगे जो हमने कद्दूकस करके रखा था। उबला हुआ आलू वो भी इसी में डाल देंगे। इसी में मैदा डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच सूखा धनिया, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। इन सबको डालकर बिल्कुल चिकना डो तैयार करेंगे मसल मसल कर। अभी बिल्कुल अच्छे से मसल लिया है मैंने। थोड़ा सा हाथ पे चिकनाई लगाकर इसके छोटे छोटे गोले बना लेंगे। इसमें कोई भी क्रैक नहीं होना चाहिए। ये बिल्कुल चिकना डो तैयार किया था तो इसलिए इसके गोले भी बिल्कुल चिकने तैयार हुए हैं। आप छोटे बड़े कैसे भी बना सकते हैं। अब ये सभी गोले हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। इसे फ्राई करने के लिए मैंने घी गर्म होने के लिए रख दिया है। फ्राई करने के लिए घी भी गर्म हो गया है। अब हम इसकी गैस बंद कर देंगे। जब तक ये ठंडे होते हैं तब तक हम कोफ्ते फ्राई कर लेंगे। एक एक करके डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर गोल्डन होने तक इन्हें हमें फ्राई करना है और बीच बीच में अलट पलट करते रहेंगे।
हल्के हाथ से इन्हें अलट पलट करेंगे या फिर हिलाकर भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से कई बार जलने का भी डर रहता है, इसलिए हल्के हाथ से चम्मच से या फिर पलटे से अलट पलट करेंगे। अब ये सिक गए हैं, इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के भी फ्राई कर लेंगे। सभी कोफ्तों को इसी तरह से फ्राई करना है। अब ये हमारे सिक्कर तैयार हो गए हैं। बाकी का घी भी मैंने निकाल दिया है और इस वेजिटेबल को अच्छे से बारीक पीस लिया है, इसका पेस्ट बना लिया है। आप चाहें तो इस पेस्ट को चल्ली में छान भी सकते हैं, लेकिन मैंने बिल्कुल बारीक पीसा है तो मैं इसे छान कर यूज़ नहीं करूँगी, ऐसे ही डायरेक्ट यूज़ करूँगी। ये मैंने वन टेबल स्पून घी इसमें ही रहने दिया था। बाकी का घी और सब्जियों में यूज़ कर सकते हैं हम। अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, वन टीस्पून, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच सूखा धनिया, आधा चम्मच देगी लाल मिर्च। इन सभी मसालों को भून लेंगे अच्छे से। अभी ये मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब मैंने इसमें वन फोर्थ कप मलाई डाली है और इसको अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे लगातार चलाते हुए। अब ये मलाई भी हमारी भुन गई है। अब हम इसमें जो पेस्ट बनाया था उसे डालेंगे। इसे डालकर अच्छे से भूनेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे जार में करके जो हमने पहले उबाला था उसको छान लिया था, उसको फेंका नहीं था, जो वेजिटेबल उबालने के लिए हमने यूज़ किया था। एक चम्मच टमाटो सॉस ये भी डाल देंगे। इन सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे पेस्ट के साथ। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। जो हमने काजू वगैरह उबाले थे उसके पानी को हम फेंकेंगे नहीं, बाकी का बचा हुआ भी ग्रेवी में हम यूज़ करेंगे। अब हम अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। मैंने नमक पहले नहीं डाला था क्योंकि मलाई डाली थी, वो फट जाती है अगर हम पहले डालते, इसलिए बाद में डाला है मैंने नमक। हम बचा हुआ सारा पानी इसी में डाल देंगे। जिसमें हमने काजू उबाले थे, ये वही पानी यूज़ किया है मैंने।
उसको फेंका नहीं था। अब ग्रेवी को पकने देंगे बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पर। पंद्रह से बीस मिनट तक पकने देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। अब इसे पकते पकते बीस मिनट हो गए हैं, बहुत अच्छे से ग्रेवी पक गई है। हम थोड़ी सी कसूरी मेथी को हाथ से मसलकर ऊपर से डालेंगे आधा चम्मच। इससे खुशबू बहुत अच्छी आएगी और खाने में भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब ये ग्रेवी हमारी बनकर तैयार हो गई है और कोफ्ते भी बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसे सर्व करेंगे। ये मैंने बाउल में थोड़े से कोफ्ते रखे हैं, ऊपर से हम ग्रेवी डालेंगे। इसे हम रोटी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। बेसनी रोटी, तंदूरी रोटी, किसी भी चीज़ के साथ हम Malai Kofta को सर्व कर सकते हैं। अब जो हमने पनीर को कद्दूकस करके रखा था, थोड़े से पनीर को हम इसके चारों तरफ़ डालेंगे। आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल सकते हैं। अब ये हमारे Malai Kofta बनकर तैयार हो गए हैं। Thank you.